Hello everyone, welcome back to my channel Priya Loves Kitchen. आज मैं लेके आई हूँ चटपटी सी OnionChutney की recipe, जो ठंड में ना बहुत मज़ा आता है। किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, पराठा, पूड़ी, रोटी के साथ भी इवन। तो इसके लिए यहाँ पे ना मैंने चार मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया है। प्याज को ना हम अच्छे से छील के वॉश कर लेंगे और इस तरह से कट कर लेंगे। उसके बाद ना पतले पतले स्लाइसेस में हम कट कर लेंगे सारे प्याज को, क्योंकि हमें इसको फ्राई करना और बाद में इसे पीसना ही है। तो इस तरह से हम रफली चॉप कर लेंगे पतले पतले पीसेस में। और इस तरह से हम कट करेंगे ना तो जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से खुल भी जाएगा, बिल्कुल पतला पतला खुल जाएगा कढ़ाई में। तो इस सारा हमने इसी तरह से कट कर लिया है और अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे सरसों तेल में हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे ना दो टेबलस्पून मैंने सरसों तेल लिया है और सात से आठ लहसुन की कली इसमें पहले फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा कच्चापन चला जाए उतने देर तक इसको फ्राई करेंगे। बस एक से डेढ़ मिनट ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा, कच्चापन हट जाएगा। उसके बाद जो हमने प्याज कट करके रखा था रफली चॉप करके, वो इसमें डाल देंगे और हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए ना उतने देर तक हम इसे फ्राई करते रहेंगे। हल्का कलर चेंज हो जाए, गला जैसा हो जाता है ना प्याज, बस उतना ही, बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है, हल्का सा बस। तो इसको कंटिन्यू हमें चलाते हुए ना पकाना है। अभी हम लोग इसमें नमक मक कुछ नहीं डालेंगे, बाद में हम डालेंगे। तीन से चार मिनट में ना ये अच्छे से गल जाएगा जैसा हमें चाहिए। कंटिन्यू हम इसे फ्राई करते रहेंगे। देखिए इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है और थोड़ा गल भी गया है ये अच्छे से। बस इसी मोमेंट में ना हम इसमें टैमरिंड इमली डाल देंगे। दो टेबलस्पून के लगभग हम इसमें इमली डालेंगे। इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है, खट्टा मीठा वाला स्वाद आएगा इससे। तो ये भी हम प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए उतनी देर तक। ये अच्छे से फ्राई हो गया है जैसा हमें चाहिए। बस अब हम इसे साइड में रख देंगे और ठंडा हो जाए। अब हम इसका मसाला बना लेते हैं। तो एक टीस्पून धनिया लेंगे, साबुत धनिया है ये, गोटा वाला जो धनिया होता है वो। एक टेबलस्पून सौंफ लेंगे, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है, एनहेंस करता है chutney के स्वाद को। हाफ टी स्पून हम जीरा लेंगे, जीरा हम बाद में भी यूज़ करेंगे इसलिए। इन सारी चीज़ों को हल्का सा लाइट ब्राउन बिल्कुल आ जाए उतनी देर तक पहले इसको कुक कर लेते हैं, कच्चापन चला जाए।
उसके बाद हम बाकी चीज़ें डालेंगे इसमें। कंटिन्यू चलाते रहेंगे, वरना ना ये जला वाला स्वाद आ जाएगा मसाले में। तो इसे हमें कंटिन्यू फ्राई करते रहना है। थोड़ा हल्का सा लाइट ब्राउन आए ना, बस उसके बाद हम बाकी सारे मसाले डालेंगे। बस इसे कंटिन्यू हमें चलाते रहना है। हल्का लाइट कलर इसका चेंज होने लगा है, देखिए। इस तरह से हम कंटिन्यू इसे चलाते रहेंगे। अब हम इसमें तीन लाल मिर्च डाल देंगे। बिल्कुल सात से आठ दाने, वन फोर्थ टी स्पून का ना हम इसमें फेन्यूग्रिक सीड डालेंगे, मेथी का दाना। बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा डालना है। और उसे भी बाकी चीज़ों के साथ फ्राई कर लेंगे। कच्चापन बस चला जाए। अब हम इन सारी चीज़ों का ना फाइन पाउडर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन भी नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा रखना है, बहुत दरदरा भी नहीं होना चाहिए, इस तरह का बिल्कुल होना चाहिए, वरना कच्चा कच्चा मुँह में आएगा ना, वो भी स्वाद अच्छा नहीं लगेगा। और उसी मिक्सर जार में ना हमने जो प्याज फ्राई करके रखा था इमली के साथ, लहसुन के साथ, वो भी इसमें ही पीस लेंगे हम। इसको फाइन पेस्ट इस तरह से बना लेंगे हम लोग। और अब जो है हम ना इसमें लेंगे कढ़ाई में, जो उसमें हमने पहले प्याज फ्राई किया था उसी में एक टेबलस्पून सरसों तेल में ही हम इसमें डालेंगे सरसों, हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून जीरा। ये हम छौंका लगाएँगे chutney में, वो हम तैयार कर रहे हैं, तड़का जिसे बोलते हैं। और इसमें ना उड़द दाल डाल रहे हैं, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। एक टीस्पून है ये। मंगरेल डालेंगे हाफ टी स्पून। इसको स्टोर भी हम कर सकते हैं फॉर अ मंथ, अगर फ्रिज में इसको रखेंगे तो। और बाकी सारी चीज़ों को ना खूब अच्छे से फ्राई करेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर आएगा, ये तीखा बिल्कुल नहीं होता है, बस इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है chutney का, देखने में भी जो बहुत स्वादिष्ट लगता है। इसको थोड़ी देर तक हम फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे वरना इससे ना जला हुआ स्वाद आने लगेगा। और कंटिन्यू चलाते हुए हमें इसे फ्राई करते रहना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। अब जो हमने प्याज का फाइन पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डाल देंगे और मसा जो भी तड़का है ना उसके साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसको भी। सारी चीज़ों को थोड़ी देर तक हमें कंटिन्यू भूनते रहना है।
थोड़ी देर इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे, उसके बाद जो हमने मसाला इसका बना के रखा था वो इसमें डाल देंगे। अगर आपको मसाला ज़्यादा लगे तो आप रख सकते हैं, दोबारा जब chutney बनाएँगे तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। अब मसाले के साथ ना बाकी सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे और जिस मिक्सर जार में हमने पीस के रखा था प्याज को, उसमें थोड़ा सा पानी लेके इसकी कंसिस्टेंसी ना बिल्कुल chutney वाली हल्की सी थिन कर लेंगे हम लोग। बहुत ज़्यादा थिक लग रहा था ये, इसीलिए हमने थोड़ा पानी इसमें मिलाया है। सेम मिक्सर जार जिसमें हमने पीसा है मसाला और प्याज को, उसमें ही पानी डाल के हम इसमें मिक्स कर लेंगे। कंटिन्यू हम इसे चलाते रहेंगे और उसके बाद ना हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। मैंने हाफ टी स्पून नमक डाला है इसमें और इसे कंटिन्यू फ्राई करते रहेंगे जब तक कि इसका कलर इस तरह से गोल्डन ना हो जाए। मसाले को हम अच्छे से, chutney के मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे ना तो इसे काफ़ी टाइम तक हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। तो इसीलिए मसालों को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है इसमें। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, तो इसको ज़रूर ट्राई करें। मुझे बताएँ आपको ये सिंपल सी recipe कैसी लगी। ठंड के मौसम में प्याज खाना बहुत अच्छा होता है, तो ज़रूर ट्राई करें इस recipe को। मुझे बताएँ कमेंट सेक्शन में आपको ये recipe कैसी लगी। इस तरह से हमें कंटिन्यू चलाते रहना। डार्क हो गया है बिल्कुल कलर इसका, बन चुका है हमारा अनियन का chutney. अब हम इसको सर्विंग बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए बिल्कुल तीखा चटपटा सा बन के तैयार हो गया है हमारा प्याज का chutney. किसी भी चीज़ के साथ आप सर्व कर सकते हैं इसको, पराठा, पूड़ी, किसी भी चीज़ के साथ ना बहुत स्वाद इन्हेंस करता है किसी भी चीज़ का ये। तो ज़रूर ट्राई करें। मुझे बताया आपको ये recipe कैसी लगी। Thanks for watching, enjoy.